हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए टमाटर और प्याज की बिल्कुल नई चटपटी और टेस्टी सी रेसिपी लेके आई हूँ। एंड I am sure एक बार आपने ये रेसिपी बना ली ना तो हफ्ते में 5 दिन आपके घर में यही रेसिपी बनने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखना और वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि यहाँ मैं डेली आपके लिए नई नई रेसिपीज़ लाती रहती हूँ। तो क्या करना है, मैंने 8 से 10 लाल लाल टमाटर ले लिए हैं। आप साइज़ में छोटे बड़े कैसे भी ले सकते हैं। फिलहाल मेरे पास ये छोटे वाले टमाटर थे तो मैंने छोटे टमाटर ले लिए हैं। ऐसे बीच से हम कट लगा लेंगे और जो ऊपर का जो हिस्सा होता है ना, इसको हम कट कर लेंगे, क्योंकि कई बार माना जाता है कि इस हिस्से की वजह से भी हमारे पेट में पथरी हो जाती है। तो इस हिस्से को आप ज़रूर ही कट कर लिया करें जब भी सब्जी वगैरह जो भी कुछ बना रहे हो। तो ये देखिए सारे ही टमाटर के मैंने ऐसे दो हिस्से कर लिए हैं और ऊपर का हिस्सा कट कर लिया है। अब एक पैन लेंगे और उसमें हम डालेंगे सरसों का ऑयल। जी हाँ, हम सरसों के ऑयल में से बनाएंगे, तभी जाके बहुत अच्छा फ्लेवर हमारी रेसिपी में आएगा। और 3 से 4 मैंने यहाँ लाल मिर्च ले ली है साबुत वाली। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो तीखी वाली ले सकते हैं। यहाँ मैंने काश्मीरी मिर्च ली है और ये ज़्यादा तीखी नहीं होती। 4 से 5 लहसुन की कलियाँ ली हैं और अदरक का टुकड़ा लिया है, छोटा सा ऐसे कट कर लिया और इन्हें भी हम रोस्ट कर लेंगे ऐसे 2 से 3 मिनट में। लो फ्लेम पे अच्छे से ये रोस्ट हो जाते हैं, अंदर तक बहुत अच्छी क्रिस्पी खुशबू भी जाती है सरसों के ऑयल में अगर हम इस रेसिपी को बनाते हैं। और ये थोड़ा सा ऑयल जो बच चुका है ना, जो टमाटर की स्लाइसेस हमने कट की थी, वो इस साइड से ऐसे हम रख देंगे और इसे ढक कर पकाएंगे लो फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए। जो ऑयल है ना, हर जगह हम ऐसे थोड़ा सा टेढ़ा करेंगे ना पैन को, तो हर जगह चला जाएगा। और ढक के 2 से 3 मिनट पकने के बाद इसे हम पलट देंगे। दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से इन टमाटर को हमने गलाना है। बिल्कुल जब ये सॉफ्ट हो जाए ना, तभी जाके हमने गैस का फ्लेम बंद करना है, तभी जाके रेसिपी है हमारी बहुत ही चटपटी और बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो ये देखिए 1 से 2 मिनट दूसरी साइड से भी पका लिया है। दूसरी साइड से एक बार और मैं पलट देती हूँ ताकि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए इस तरह से ये थोड़े गले गले से टमाटर बन जाने चाहिए, इस लेवल तक हमने पकाना है। यहाँ गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए इन्हें छोड़ देंगे। तब तक हमने जो मिर्च को, लहसुन को और अदरक को फ्राई किया था ना, रोस्ट किया था, वो उसको एक हमाम दस्ते में कूट लेंगे। अगर इनको ऐसे हमाम दस्ते में कूटेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर हमारी रेसिपी के अंदर आएगा। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से बारीकी से हमने इसे कूट लिया है। मिर्च अच्छे से रोस्ट हो चुकी थी तो जल्दी ही हमारी ये कूट जाती है। इसको रख देंगे हम साइड में। जो हमारे टमाटर हैं थोड़े से ठंडे हो चुके हैं, बहुत ही ईजिली इनका छिलका निकल जाता है। ये देखिए बहुत आसानी से इनका छिलका साइड से ऐसे उतर रहा है। हल्का सा ही प्रेस करना है और सारे के सारे छिलके हम उतार के एक बोल में टमाटर को डाल लेंगे। ये देखिए सारे छिलके हमने उतार लिए हैं। अब एक मैशर की सहायता से हम इन्हें मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो कोई गिलास लीजिए और उसकी तली से ऐसे प्रेस करेंगे ना, तब भी ये अच्छे से हमारे मैश हो जाएंगे। अब मैंने यहाँ लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे मैंने ऐसे लंबा चॉप कर लिया है, बिल्कुल पतला पतला स्लाइसिस में।
और थोड़ा सा मैंने यहाँ हरा धनिया लिया है और ये देखिए जो चटनी हमने कूटी थी वो चटनी भी इसके अंदर हम डाल देंगे। एक चीज़ का खास ध्यान रखिएगा, अगर आप प्याज कम खाते हैं तो प्याज इस रेसिपी में आप थोड़ा बहुत कम कर सकते हैं, बट कच्चे ही प्याज डालिएगा तभी बहुत अच्छा फ्लेवर इसके अंदर आएगा। मुझे प्याज खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए प्याज की मात्रा मैंने थोड़ी ज़्यादा ही रखी है। इस रेसिपी में प्याज बहुत अच्छा लगता है कच्चा। थोड़ा सा नमक भी इसमें डाल देंगे और ये देखिए बहुत ही टेस्टी फ्लेवरफुल हमारी टमाटर की रोस्टेड टमाटर की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। रोटी, पराठा, नान या राइस के साथ इसे खाइए और बहुत ही आपको मज़े आने वाला है। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई।